नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ अभी आईए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर कॉंग्स का जंडा लेकर तीस नोकाओं के काफिले के साथ नदी में रैली निकाल कर परदशन किया वहीं ग्रामिनों ने नगर के मुख्य रोड पर बने पुल से पुश्व वर्षा के साथ नारेबाजी का रैली का भब देस्तो आगत किया वहीं सिंदु विक्रम सिंग शंशाबाद विधानसभा से कॉंग्स के प्रबलताविदार हैं हम कुछ अलग करना चाहते थे और हमारे जो केवड़ भाई है जो हमारे निशाद परिशत के अध्यक्ष हैं वह काफी समय से मेरे पास आते रहे कि हम कुछ नया करना चाहते हैं आप हमारी मदद लेजिए तो इस परकार हम लोगों ने उनका सःयोग किया उन लोगोंने हमा ने पितल लाहिए जी दने को लिए अ लगातार ही लगातार यूजे बना रहे हैं लगातार ना रहे हूं सभाइक ते लाका रहे है वही हूं other ओर लेकार अनलौने मद लग लगातार ही थे 2 ब्र हमारे लांतली सेवह चुशाS ने की ति आई लिए हम ल dough बेना को 400 रुपए का सेलेंडर देंगे हमारी जो लाडली बहना है जगे-जगे मारी खदेडी घूम रही है है रान है परेशान है आज तक किसी को मेरे ख्याल से साड़े चार सो का सेलेंडर ना तो मिला है और ना कभी मिलेगा उनके समर्थन में मच्वा समीती की रैली निकाली थी हमारे मच्वा समू के और गरीब लोगों के पक्षिदर जो बमर साब जो उनका सयोग कर सकते हैं ने किसी नेता में हमें ऐसा कुछ गुण नहीं दिखाई देता तो क्या चाहती हो आपको यहीं चाहते हैं कि बमर बनाजी को बिदायक का टिकेट दिया जाए कारण रहा कि मच्वा संग को उस्का समर्दन कर रही हैं कांग्रेश की बहुत अच्छी नीतिया है और अभी बरतमान में हमारे साथ इतना बीजे पी के साजन में हमारे अभी बीस तारिक के सम्थिंग अभी बरोधिया के दर बहुत तेज बाला आ गई थी तो नाउजाल ब कॉंग्रेस सरकार आएगी तो आसा यह है कि यह जो गरीब ही, मतलब हम लोग जो गरीब हैं और जो महेंगा ही चल रही है उससे निजायत मिलेगी और हम जैसे गरीब बर्क के लोगों को साहता मिलेगी.